भाईयों और बेनों, काशी आस्था और आध्यात्म के साथ साथ ज्ञान का भी मुख्य केंद्र रहा है। बीते पांच वर्सों में बियेच्यू जैसे ज्ञान और विज्ञान के बड़े सेंटर को विस्तार दिया गया है। आज भी यहां वैदी ज्ञान विज्ञान से लेकर आधुनिक चिकित्सा से जुड़ी अनेख सुविदाओं का लोकारपन किया गया है। आज वारानसी पुर्वांचल का बहुत बड़ा मेडिकल हब बनकर उबर रहा है। यहां कैंसर जैसी गंबीर बिमारियों के आधुनिक इलाज के लिए कई अस्पताल तैयार हो चुके हैं। पहले जिन बिमारियों के इलाज के लिए दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों में जाना पड़ता था। उनका इलाज अब यहीं पर मिल रहा है। इसका व्यापक लाब उत्तरपदेश के साथ साथ पुर्वी भारत के बहुत बड़े हिस्से को हो रहा है। बियेच्यू में आज जिस सूपर स्पेशालिटी अस्पताल का लोकारपन हुआ है। उसका सेलान्यास को दोजार सोला के आखरी में मैंने ही किया था। सिर्वी किस महने में चार सो तीस बेड़ का यह अस्पताल बन करके काशी और पुरवाण चलके लोगों की सेवा के लिए तयार हुआ है। कबीर चौरा में जीला महला चिकित सालाई में सो बेड़ के मेटरिनिटी विंग से शहर के महलाओं को बहुत मदद मिलेगी। मैं योगी जी और उनकी टीम को बढ़ाई दूँगा कि पूरे उत्तरप्रदेश में मेडिकल कॉलेज और आउश्मान योजना के तहत हिल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स बनाने पर फोकस किया जा रहा है। इसके साथ साथ सुद्ध पीने के पानी और स्वच्छता को लेकर भी जो प्रयास बिते दो-तिन वर्षों में यहां हुए हैं उससे एंसेफेलाइटीस जैसी बिमारियों से निपटने में बहुत सहायता मिली है।